Good morning students, opposite words English के क्लास फर्स्ट के लिए opposite वर्ड्स लेकर आई हूँ आज मैं इस वीडियो में। वीडियो को ध्यान से देखना, इसे नोटबुक में लिखना है और लर्न भी करना है। चलो शुरू करते हैं। What is the opposite of happy? Happy का opposite वर्ड्स क्या होता है? सैड, टेम्परेचर, पर्पल या फिर ब्यूटी। हैप्पी मीन्स होता है खुश, तो इसका opposite क्या हो जाएगा? सैड मीन्स दुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which sorry pick out the opposite of laugh. Laugh का opposite वर्ड्स क्या होता है? लाफ मीन्स होता है हंसना, तो हंसना का क्या होगा? रोना। तो रोना की English क्या होती है? ऑप्शन सी हो जाएगा क्राई। नेक्स्ट है which among the following is the opposite of fast. Fast का opposite क्या होता है? फास्ट मतलब होता है तेज, और इसका opposite क्या होगा? स्लो। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the opposite word for come. Seven, come, come means होता है आना। सेवन, गो, ट्वेल्व या इलेवन, इसका क्या होगा? कम मीन्स होता है आना, और इसका आपको आंसर कमेंट करके बताना है, ये मैं नहीं बताऊंगी। नेक्स्ट है dash is the opposite of hate. Hate means होता है नफरत करना, इसका opposite वर्ड क्या होगा? लव। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the opposite of full. Full means होता है भरा हुआ और इम्प्टी मीन्स खाली, यानी इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ए। नियर मीन्स होता है नज़दीक, ईट मीन्स होता है खाना, हैप्पी मीन्स खुश, लेकिन फुल, फुल मीन्स होता है भरा हुआ और इम्प्टी मीन्स होता है खाली, इसलिए ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है pick out the opposite of clean. Clean means साफ होता है, साफ होता है क्लीन मीन्स, तो इसका opposite क्या हो जाएगा? डर्टी, ऑप्शन सी। देखो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा डर्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following is the opposite of big. Big means होता है बड़ा, बड़ा का opposite वर्ड क्या होगा? इसको, इसको आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the opposite word of day. Day means होता है दिन, तो दिन का opposite वर्ड क्या हो जाएगा? रात यानी नाइट। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the opposite of bright. Bright means होता है चमकीला, ब्राइट मीन्स चमकीला, तो इसका opposite वर्ड आपको कमेंट करके बताना है, ये मैं आपको नहीं बताऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the opposite of long. Long means होता है लंबा, तो इसका opposite वर्ड क्या हो जाएगा? शॉर्ट। आंसर डी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है pick out the opposite of young. Young means क्या होता है? जवान होता है, तो इसका opposite क्या होगा? ओल्ड। ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what among the following is the opposite of start. Start का opposite क्या है? स्टार्ट मीन्स होता है शुरू करना, तो स्टार्ट का opposite इन चार ऑप्शन में से कौन सा होगा आपको बताना है। इसका हो जाएगा स्टॉप। स्टार्ट मीन्स शुरू करना, स्टॉप मीन्स रुकना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the opposite word for cold. Cold means होता है ठंडा और इस चार ऑप्शन है, इसमें से आपको आंसर कमेंट करके बताना है कि क्या होगा, हॉट होगा, हाई होगा, क्रीम होगा या फिर स्पीड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है that what dash is the opposite of good. Good means होता है अच्छा, इसका opposite वर्ड क्या होगा? गुड का क्या होगा opposite word? Bad, B A D, bad. What is the opposite of near? Near means होता है नज़दीक, तो नज़दीक का क्या हो जाएगा opposite? फार यानी दूर, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है pick out the opposite of inside. Inside means होता है अंदर, इनसाइड मीन्स अंदर, और जब घर के बाहर जाते हैं तो उसको English में क्या कहते हैं? आउटसाइड, यानी ऑप्शन डी आउटसाइड हो जाएगा इसका ऑप्शन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है which among of following is the opposite of weak. Weak means होता है कमजोर, वीक मीन्स होता है कमजोर, और इसका opposite वर्ड क्या होगा? स्ट्रॉन्ग मीन्स मजबूत, कमजोर मजबूत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the opposite word for soft. Soft means होता है मुलायम, सॉफ्ट मीन्स मुलायम, इसका opposite क्या हो जाएगा? हार्ड, ऑप्शन बी हो जाएगा हार्ड। नेक्स्ट है dash is the opposite of up. Up means होता है ऊपर, ऊपर, उसके बाद opposite इसका क्या हो जाएगा? नीचे यानी डाउन, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका डाउन। ये एक्टिविटी शीट है, इसको पिक्चर को देखना है और इसका आंसर लिख के मुझे भेजना है आपको। देख लो ध्यान से। बिग का क्या होगा? ये देखो चूहा छोटा है तो स्मॉल हो जाएगा। रन यानी दौड़ रहा है तो यहाँ पे क्या होगा आपको लिखना है, ये हो जाएगा लाइट। लाइट का क्या होगा? ऑन का क्या होगा? White का क्या होगा? ये क्या है? ब्लैक, तो ब्लैक हो जाएगा। ये एक्टिविटी शीट है, इसका आपको आंसर कमेंट करके बताना है।